PoliticalStory के इस अंक में आज आपको एक बेहद ही रोचक किस्सा हम सुनाने जा रहे हैं। किस्सा है भारत के पहले प्रधानमंत्री jawahar lal nehru और uttar pradesh के मुख्यमंत्री रहे hemwati nandan bahuguna का, जिसमें jawahar lal nehru की रैली में बहुगुणा जिंदाबाद के नारे लग गए थे एक बार। लेकिन इससे पहले बताते हैं कि hemwati nandan bahuguna की कैसे राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बनी। उन्नीस सौ बावन की बात है, देश का पहला संसदीय चुनाव लड़ा जा रहा था। कांग्रेस ने rajkumari amrit kaur को हिमाचल की मंडी सीट से चुनाव लड़ाने का फैसला किया। तब हिमाचल punjab का हिस्सा हुआ करता था। rajkumari amrit kaur चुनाव लड़ने के लिए पहली बार पहाड़ों में गई, लेकिन कुछ ही दिन रहने के बाद में परेशान हो गई। परेशान होकर एक दिन उन्होंने पंडित jawahar lal nehru को फोन मिला दिया और बोला कि नेहरू जी, कहाँ भेज दिया मुझे आपने, यहाँ मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो रहा है, किसी को भेजिए यहाँ मेरी मदद के लिए। नेहरू जी को भी पहाड़ के नाम पर तुरंत बहुगुणा जी का नाम याद आया। jawahar lal nehru ने hemwati nandan bahuguna को इलाहाबाद में आनंद भवन में एक बार देखा था। नेहरू जी ने उसी समय lal bahadur shastri जी को फोन किया कि वह पहाड़ी लड़का बहुगुणा कहाँ है। शास्त्री जी ने कहा कि यहीं होगा इलाहाबाद में। फिर नेहरू जी ने कहा उसे तुरंत मंडी भेजो, अमृत कौर के चुनाव में उसे काम करना है। लेकिन बहुगुणा जी ने इससे पहले कभी मंडी का नाम तक नहीं सुना था। अब नेहरू जी की नज़रों में हिमालय के पहाड़ हों या फिर यूपी के पहाड़, सब पहाड़ एक जैसे थे। बहुगुणा जी नेहरू जी का आदेश टाल नहीं सकते थे और मंडी पहुंच गए। बहुगुणा जी ने मंडी में दो महीने rajkumari amrit kaur के चुनाव में जमकर काम किया। फिर राजकुमारी चुनाव जीत गई और delhi आ गई। delhi पहुंचकर उन्होंने नेहरू जी से बहुगुणा जी की जमकर तारीफ की। ऐसे में बहुगुणा जी नेहरू जी ही नहीं, delhi के बड़े नेताओं की नजरों में आ गए। इसके बाद जब वो delhi जाते तो उन्हें वहां बड़ा सम्मान मिलता। अब आते हैं उस किस्से पर जब नेहरू जी की रैली में बहुगुणा जिंदाबाद के नारे लग गए। उन्नीस सौ इक्यावन की बात है, jawahar lal nehru कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने थे। अध्यक्ष बनने के बाद उन्हें इलाहाबाद जाना था। तब lal bahadur shastri चाहते थे कि नेहरू जी के स्वागत में एक विशाल रैली की जाए। शास्त्री जी ने बहुगुणा जी को बुलाया। तब बहुगुणा जी छात्र नेता हुआ करते थे। शास्त्री जी ने अपनी बात रखकर बहुगुणा जी को सारी जिम्मेदारी सौंप दी। इलाहाबाद के पुरुषोत्तम लाल टंडन पार्क में रैली के लिए बहुगुणा जी ने अपनी पूरी जान लगा दी। तय समय पर रैली का आयोजन हुआ और पार्क खचाखच भर गया था, लेकिन भीड़ इतनी थी कि किसी ने बहुगुणा जी को मंच पर नहीं जाने दिया। बहुगुणा जी भी भीड़ में पीछे चले गए और आराम से चाट खाने लगे। फिर अचानक वहां लाइट चली गई। शाम का समय, अंधेरा छा गया। एक दूसरे की बात किसी को सुनाई नहीं दे रही थी। वहां आए लोग बेचैन होने लगे। भीड़ के बीच से बहुगुणा बहुगुणा आवाज उठने लगी। तब बहुगुणा जी को जल्दी मंच पर बुलाया गया और जैसे ही बहुगुणा जी ने मंच पर कदम रखा, वैसे ही लाइट आ गई। लाइट आते ही नेहरू जी की मौजूदगी में नारा लगा, बहुगुणा जिंदाबाद। hemwati nandan bahuguna का नाम उस समय के सबसे चतुर नेताओं में गिना जाता था। कहा यह भी जाता है कि नेहरू जी की रैली में बहुगुणा जी ने ही बत्ती गुल करवाई थी। ऐसे ही मजेदार और अनसुने किस्से हम आपको सुनाते रहेंगे अपने इस कार्यक्रम में। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए Devbhoomi News को। बहुत धन्यवाद आपका।